सो हेलो गाइस यार, आप लोग का स्वागत है एक और न्यू gta 5 की कमाल के वीडियो में। एंड गाइस पता है भाई एक दो तीन और बहुत सारी जगह पतंगे उड़ाए जा रहे हैं। आपको तो पता होगा यार, पतंग उड़ाने का मौसम आ चुका है, मतलब कि यार त्यौहार आ चुका है और भाई हमारे पास एक भी पतंग नहीं है। अरे हाँ फ्रैंकली भैया, कितना बुरा लगता है, मेरे दोस्तों के पास पतंग है और मेरे पास ही नहीं। अरे यार Shinchan रो मत, अभी हम लोग चलेंगे और खतरनाक सा पतंग परचेज कर लेंगे। ऐसे भी यार पैसे की कमी थोड़ी ना है, तुम्हारे फ्रैंकलिन भैया के पास जेब में रखा कैश है, अपनी तो ऐश ही ऐश है। अरे चुप करिए, लोगों को दिखाने के लिए बोलते रहते हैं कैश है कैश है, अगर दोस्तों जेब में देखेंगे ना तो डेढ़ सौ रुपया भी नहीं है। अरे यार Shinchan अपना प्राइवेट बातें बाहर क्यों निकाल रहा है, तू पागल है क्या भाई? घर की बातें घर में रहने देना, बाहर क्यों निकाल रहा है भाई? सच में Shinchan ना पागल हो चुका है पतंग देख के। और नहीं तो क्या, इतने सारे खूबसूरत खूबसूरत बड़े बड़े पतंग हैं और मेरे पास एक भी नहीं। क्या फ्रैंकली भैया, चलिए ना फ्रैंकली भैया पतंग लेने चलते हैं। अरे हाँ यार चल ठीक है भाई, पतंग तो देख लिया ऊपर उड़ रहा है, तो चल यार Shinchan वेट क्यों कर रहा है, पतंग खरीदने नहीं चलना क्या? हाँ चलो एक काम करता हूँ, Shinchan के पास जाता हूँ और उसके साथ पतंग लड़ाता हूँ। Shinchan, ओ Shinchan चलो ना पतंग लड़ाने चलते हैं। तुम्हें पता है डोरेमोन ने ना मुझे बहुत ही बड़ा सा पतंग दिया है जिसके अंदर आरजीबी लाइट भी है और वो उड़ता भी है। क्या तुम मेरे साथ पतंग लड़ाओगे? अब देखिए फ्रैंकली भाई देखिए, अब ये भी आकर के मुझे चढ़ाएगा, अब बताइए मैं क्या करूं? अरे यार Shinchan बोल दे कि भाई हम लोग पतंग खरीदने जा रहे हैं, इतना क्या बड़ा बात है। अरे हाँ नोबिता, हम लोग पतंग खरीदने जा रहे हैं, थोड़ी देर बाद तुम उड़ा लेना मेरे साथ। क्या तुम अभी तक तुम्हारे पास पतंग नहीं है? छी छी, Shinchan के पास अभी तक पतंग नहीं है। ओ दोस्तों सुनो, मैं एक काम करता हूँ, सोशल मीडिया में जल्दी से पोस्ट कर देता हूँ, Shinchan के पास अभी तक पतंग नहीं है। Hashtag Shinchan very poor, hashtag out of fashion. Shinchan तुम तो पूरे तरीके से बेइज्जत हो गए, लगता है तुम तो बहुत ही बूढ़े हो चुके हो, तुम आज के ज़माने के बच्चे लोग के साथ नहीं रहते। ओहो, अभी तक हमारे पास 500 से ज़्यादा पतंग है और तुम्हारे पास एक भी नहीं। छी छी Shinchan तुम तो बहुत ही बेवकूफ़ हो। हैं डोरेमोन, तुमने मेरा बहुत ही अच्छा काम किया पतंग ला करके। Shinchan तुम्हारे पास एक भी पतंग नहीं है। हैं एक सेकंड गाइजर, Shinchan इतना शांत कभी नहीं रहता। भाई साहब Shinchan को हो क्या गया? भाई Shinchan इतना गुस्सा हो गया ना, ये गुस्सा में आग बबूला हो रहा है। Shinchan गुस्सा मत कर, चल भाई जल्दी से लेके आते पतंग। अरे मुझे पतंग तो चाहिए तो चाहिए, और हाँ नोबिता से बड़ी पतंग चाहिए, और हाँ बहुत ही ज्यादा पतंग चाहिए, देख लीजिएगा फ्रैंकली भैया। अच्छा भाई ठीक है भाई, भाई जल्दी से आके गाड़ी में बैठ भाई, पतंग लेने चलते हैं। भाई साहब Shinchan इतना गुस्सा में, भाई यार समझ नहीं आता भाई, एक तरफ Shinchan नोबिता को चढ़ाता है और दूसरी तरफ नोबिता Shinchan को चढ़ाता है, मतलब दोनों एक दूसरे को चिढ़ाने में लगे रहते हैं। और भाई फिर दोनों के ऊपर नाक में गुस्सा रहता है, वो भाई रोता है और जाता है डोरेमोन के पास नोबिता, और Shinchan भाई जब भी दिक्कत होता है तो मेरा आकर के सिर दर्द कर देता है भाई साहब। अब देखो Shinchan इतना गुस्से में ना गाइस, अगर मैं उसे पतंग दिलाने में लेट कर गया या फिर पतंग नहीं मिला ना तो भाई साहब ये ना पक्का बता रहे हैं मुझे पक्का मार ही डालेगा।
अरे ये कैसे बोल सकते हैं नहीं मिलेगा, अगर नहीं मिला ना तो देखिएगा फ्रैंकलिन भैया मैं आपको छोड़ूंगा नहीं। अरे यार Shinchan माफ कर दे भाई साहब, चल भाई लेने के लिए चल रहे पतंग, चिंता क्यों कर रहा है। देखा यहाँ पे कहीं ना कहीं तो मिल ही जाएगी। एक सेकंड यार, यहीं पे तो स्टॉल लगाता था पतंग का, हर साल लगाता था, कहाँ चला गया स्टॉल वाला? भाई साहब पतंग का स्टॉल नहीं दिख रहा Shinchan. एक सेकंड गाइस यार, इतने सारे लोग खड़े हुए हैं भाई, ये क्या सीन है भाई, इतने सारे लोग कर क्या रहे हैं?
अरे यार पतंग तो मिल ही नहीं रहा, पता नहीं पतंग कहाँ से कर देंगे, पतंग वाला भी नहीं आया, पता नहीं कहाँ चला गया। और देखो पतंग ना मिला ना तो बहुत ही दिक्कत हो जाएगा, पतंग तो लेके जाना पड़ेगा।
ये पतंग वाला कहाँ रह गया है? पता नहीं सुबह से रात हो जाएगी पतंग वाला नहीं आया है। ये पतंग वाला कहाँ चला गया है? अरे लगता है फ्रैंकलिन भैया पतंग वाला यहाँ पे नहीं आया है, मतलब यहाँ पे नहीं मिलेगा, चलिए दूसरी जगह। अरे हाँ भैया चल दूसरी जगह, यहाँ पे तो हमें पता चल गया पतंग वाला यहाँ पे आया ही नहीं है तो मिलेगा कैसे भाई, दूसरी जगह जाकर के ही पूछना पड़ेगा। दूसरी जगह दूर है बट क्या ही कर सकते हैं, Shinchan के लिए तो जाना ही पड़ेगा ना भाई, चलो चलते हैं। भाई क्या दिक्कत है यार, अरे आपकी वजह से आपका काला जबान सच हो रहा है, आपने क्यों बोला कि पतंग नहीं मिलेगा? देखिए नहीं मिल रहा ना, अगर नहीं मिला तो मैं आपको छोड़ूंगा नहीं। अरे यार Shinchan माफ कर दे भाई, थोड़ा सा शांत और थोड़ा सा भाई नॉर्मल होकर के सोच कि भाई पतंग मिल जाएगा, और सोच अगर खतरनाक वाला पतंग मिल गया तो नोबिता को तू चिढ़ाना। भाई Shinchan इतना क्यों ज़्यादा गुस्सा करता है, मैं लेके चल रहा हूँ ना भाई तुम्हें जहाँ पे पतंग मिलता है, भाई इतना भी ना गुस्सा कर। चल भाई जल्दी से चलते और देखते हैं भाई पतंग वाला है तो है कहाँ। भाई यार क्या ही सीन है भाई, Shinchan यहाँ का भी स्टॉल बंद है और यहाँ पे भी कोई नहीं है भाई। ऐसा क्या हो गया भाई कि पतंग वाला का पूरा दुकान ही दुकान खाली हो गया। गाइजर पता है पूरे तरीके से पतंग की मंडी यहाँ पे लगी रहती थी, पता नहीं यार पतंग वाला भाई यहाँ पे कोई है ही नहीं भाई, कहाँ चला गया सब। अरे फ्रैंकलिन भाई देखिए वहाँ पे एक आदमी रो रहा है, चलिए उसी से पूछते वो क्यों रो रहा है। अरे हाँ यार चलो आ जाओ, गाइजर इसी से पूछते हैं क्या हो गया। अरे भाई साहब क्या हो गया, आप तो वही हो ना जो यहाँ पे पतंग बेचते थे। अल्ले अल्ले भाई साहब मैं वही हूँ, पता है मेरी ताली पतंग तोली हो गई। अरे ये क्या बोल रहा है फ्रैंकलिन भाई, आपको समझ नहीं आ रहा। अरे यार Shinchan ये थोड़ा सा तोतला है, ये कहना चाह रहा है कि सारी पतंग चोरी हो गई, लेकिन एक बात तो बताइए भैया, यहाँ पे तो पतंग आपकी थी, आपके बिना कैसे चोरी हो गई? अरे मैं क्या ही बताऊं, एक पता नहीं बैलून लेके जो कल था बंदा आया और वो बोला कि मैं पतंग को डबल कर दूंगा, और उसके बाद वो पतंग चुटकी बजा के लेके चला गया। मैं तो बर्बाद हो गया भैया, बर्बाद हो गया, पूरा त्यौहार में मैं बर्बाद हो गया, पूरा फेस्टिवल बर्बाद हो गया, मेरी बच्चे लोग क्या खाएंगे पिएंगे, मैं तो पूरा बर्बाद हो गया। अरे फ्रैंकलिन भाई ये तो वही है ना जो मैं सोच रहा हूँ, जो आप भी सोच रहे हैं। अरे हाँ यार ये मैं भी सोच रहा हूँ, वही तू सोच रहा है ना भाई, ये काम है। अरे हाँ ये काम है पेनीवाइज का।
पेनीवाइज का।
गाइस यार मिल गया मुझे भाई, ये पेनीवाइज ने कांड किया है, जो भी किया है। चिंता मत करिए, मुझे वो चोर का घर भी पता है। मैं काम करता हूँ, उसके घर जाता हूँ और सारा पतंग लेके आता हूँ। अरे भैया अगला पैसा कर देंगे तो मैं आपका जिंदगी भर जिंदगी भर एहसान नहीं चुका पाऊंगा। प्लीज कुछ कर लीजिए भैया, कर लीजिए। चिंता मत करो यार, मैं तुम्हारे लिए जरूर कर दूंगा। Shinchan चल, ये पेनीवाइज के बच्चे को तो छोड़ेंगे नहीं भाई, उसने गरीब लोग का पतंग गायब कर दिया। अब चलो उसको बताते हैं। चल यार Shinchan जल्दी चल। अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया, पता नहीं लेकिन उसने ऐसा क्यों किया। अरे यार क्या पता, बुरे लोग का दिमाग देख तो सनकी रहता है, उल्टा सीधा हरकत करने लगते हैं। मतलब कि भाई कोई एक काम तो करते नहीं है, उल्टा पुल्टा हरकत करने लगते हैं। भाई अब इसको पतंग चुराने की क्या जरूरत थी पेनीवाइज को। अरे भाई मानते तुम भूत हो, बट पतंग चुरा के तुम क्या कर लोगे, हद आदमी है भाई। चल भाई कोई नहीं, हम लोग जल्दी जल्दी जाते हैं एयरपोर्ट, और एयरपोर्ट के बाद हम लोग जाते हैं भाई पेनीवाइज के घर में। पेनीवाइज का घर पता नहीं थोड़ा सा यहाँ से दूर है, हम लोग को फ्लाइट लेके जाना पड़ेगा। कुछ नॉर्थ यांटन की तरफ है, जहाँ पे बर्फ गिरता है ना, वहाँ पे ज़्यादातर पेनीवाइज रहता है। तो चलो वहीं पे चलते हैं। वहाँ पे पेनीवाइज क्या, वहाँ पे जितने भी बुरे लोग होते हैं ना सब वहीं पे रहते हैं Shinchan, इसीलिए वहाँ पे हमें बहुत ही संभल करके जाना पड़ेगा। अरे ठीक है फ्रैंकली भैया, मैं बल्ला ले लिया हूँ, ज़्यादा कुछ दिक्कत होगा तो बल्ले ही बल्ले मारेंगे। अरे हाँ यार, बल्ला ही बल्ला मारेंगे। जिन लोगों को बल्ला नहीं पता तो बैट को कहते हैं, ये मत बोलना कि बल्ला क्या होता है, बल्ले बल्ले मत करने लगना कमेंट सेक्शन में। अरे हाँ दोस्तों, तो जल्दी से नीचे कमेंट करके बताओ, आज का सवाल ये है कि आप लोग को पता था बल्ला क्या होता है। अरे हाँ यार, जल्दी जाओ नीचे कमेंट करके हमें बताओ। हम लोग जल्दी चलते हैं नॉर्थ यंटन। ये रहा भाई हमारा रास्ता, यहाँ से एयरपोर्ट की तरफ हम लोग एयरपोर्ट पकड़ेंगे, मतलब प्लेन पकड़ेंगे और यहाँ से निकल लेंगे। Shinchan जल्दी आ जा पीछे पीछे, तो वरना मैं तो निकल लूंगा, तो यहाँ पे रह जाएगा। अरे नहीं नहीं, मेरा भी टिकट बनाइए ना। तो टिकट लेना है ना तो अंदर चलना भाई, टिकट लेने के लिए खड़े खड़े बाहर नहीं मिलता ना। देखा, आ जा जल्दी। फाइनली गाइस हम लोग आ चुके हैं नॉर्थ यंटन। अब यहाँ पे हमें पेनीवाइज को ढूंढना पड़ेगा। अरे यार हम लोग यहाँ पे आ तो चुके हैं, बट यार पेनीवाइज को यार ढूंढना बहुत मुश्किल होता है, पर यहाँ पे वो कहीं भी घूम सकता है। और पता है Shinchan, यहाँ पे उसकी पावर भी बहुत ही बढ़ जाती है, यहाँ पे उसे हराना भी मुश्किल होता है। Shinchan चल एक काम करते हैं, ये वाली गाड़ी से चलते हैं, चलते चलते हम लोग थक जाएंगे। अरे हाँ, लेकिन ये गाड़ी कितनी पुरानी है। अरे यार पता नहीं, बट यहाँ पे पता नहीं ऐसी गाड़ी चलती है। कोई नहीं, बट यार चल भाई ये गाड़ी को लेके चलते हैं, ये गाड़ी बहुत ही ख-, खतरनाक लग रही है। चल यार जल्दी चलते हैं। भाई मुझे लगता है ये जो कब्रिस्तान है ना उसके अंदर होगा पेनीवाइज। अरे हाँ, बट आराम से आराम से चलाइए, क्या हो गया? अरे Shinchan ये गाड़ी का ब्रेक नहीं लग रहा, क्या करें? अरे ये क्या कर दिया, ब्रेक फेल, गाड़ी में बैठ गए। अरे दोस्तों फ्रैंकली भाई को समझाते क्यों नहीं, मतलब कि गाड़ी देख दाख के बैठना चाहिए ना। अरे यार मुझे क्या पता था ये गाड़ी में ब्रेक है कि नहीं है। अरे सामने हट जा। अरे ये क्या फ्रैंकली भैया, अब तो पेनीवाइज को कुचल दिए। अरे यार ये क्या हो गया भाई, मैं तो पेनीवाइज को ही कुचल दिया।
ही, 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 ये लोग कभी बाज नहीं आएंगे, इन्हें सबक सिखाना ही पड़ेगा। मेरे घर में आकर के मुझे ही टोक दिया, इन्हें तो बताना ही पड़ेगा। इगड़ाम बुगड़ीम तुगड़ीम।
अरे बाप रे, एक सेकंड Shinchan, गाड़ी कहाँ चली गई? अरे हाँ गाड़ी कहाँ चली गई?
ही ही ही, तुम मेरे घर आए हो, यहाँ पे मेरी पावर डबल हो जाती है। यहाँ पे मैं कोई भी चीज़ को गायब कर सकता हूँ और कोई भी चीज़ को ले आ सकता हूँ। अब जल्दी से मुझे बताओ तुम यहाँ पे क्यों आए हो?
अरे मिठाई बांटने, पता है फ्रैंकलिन भैया की शादी फिक्स हो गई है, लीजिए मिठाई खाइए।
ही ही ही, फ्रैंकलिन मतलब कि तुमने तय कर लिया है अपनी बर्बादी खुद से ही कर लेने का। अच्छा है अच्छा है, लगता है तुमने मेरा काम आसान कर दिया।
ए तू पागल है क्या? और Shinchan क्या उल्टा पुल्टा बात करता है, मेरी शादी कब फिक्स हो गई? और यार ये पेनीवाइज तेरा ये कहने का क्या मतलब है कि अपनी बर्बादी खुश कर दी? पागल है क्या? ये तुम लोग दोनों टॉपिक से हटो मत, टॉपिक में रहो। अरे हाँ मैं तो भूल ही गया था। अरे हाँ हम लोग यहाँ पे आए हैं पतंग वापस लेने के लिए, जल्दी जल्दी पतंग दे दो। हाँ जल्दी जल्दी पतंग दे दो, तुमने बेचारे गरीब का पतंग क्यों लिया, जल्दी बताओ। और शहर में एक भी पतंग नहीं है, क्यों, क्या बात है यार?
ही ही ही, मुझे मुझे पतंग वाले दिनों से बहुत ही गुस्सा आता है। वो दिन भर पतंग चलाते रहते हैं और मेरा बैलून कोई परचेज ही नहीं करता, मेरा धंधा चौपट हो जाता है। इसीलिए मैंने सोचा कि सारा पतंग ले लेने का। ही ही ही।
बाप रे बाप, इतना घटिया, इतना घटिया दिमाग तो सच में तुम ही तुम, बाप रे बाप इतना घटिया दिमाग तो सच में एक विलन ही का हो सकता है। बाप रे बाप इतना घटिया दिमाग वाले सोच आदमी।
ही ही ही, इसमें घटिया की क्या बात है, business, this is about full business.
अरे यार इसे मारो कोई और शांत कराओ, बिजनेस बिजनेस करके पूरे शहर का पतंग ले लिया है, अब पतंग वापस कर दे तो वरना हम लोग तुम्हारी बिजनेस निकाल देंगे।
ही ही ही, बट कैसे?
Shinchan वो भूत पकड़ने वाला गन निकालो तो। अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया रुकिए निकालता हूँ, ये देखो ये है भूत पकड़ने वाला गन, मैं तुम्हें पकड़ूं? हाँ पकड़ पकड़, इसे पकड़, जल्दी पकड़।
ही ही ही, तुम लोग भूत पकड़ने वाला गन लेके आए हो क्या? अरे रुक जाओ रुक जाओ, इतनी जल्दी क्या है, मैं तुम लोग दोनों को दे देता हूँ पतंग, दे देता हूँ। अरे ये सब गन उन अंदर रखो, गन उन अंदर रखो।
अब आया ना ऊँट पहाड़ के नीचे, अब जल्दी से जल्दी मुझे सारा पतंग दे दो तो वरना मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, समझे क्या पेनीवाइज?
ही ही ही, ठीक है ठीक है, सारा पतंग ले लो, सारा पतंग ले लो और यहाँ से जाओ जाओ, मेरे घर से जाओ।
अरे यार Shinchan फाइनली सारा पतंग मिल चुका है और भाई साहब अब वो आदमी सोच कितना ही खुश हो जाएगा, मतलब उसका वापस से धंधा चलने लगेगा। लेकिन यार Shinchan मुझे समझ नहीं आया भाई, मैंने तो यूं ही कह दिया था कि भाई जल्दी जल्दी भूत को पकड़ने वाला गन लेके आओ, तो सच में लेके आया था क्या? अरे कहाँ फ्रैंकलिन भैया, वो तो मेरा खिलौना वाला गन था। अरे ऐसा कोई गन होता ही नहीं है भूत को पकड़ने वाला। हम लोग दोनों ने मिलकर के पेनीवाइज को बेवकूफ बनाया। अरे हाँ यार, हम लोग दोनों ने मिलकर के पेनीवाइज को बेवकूफ बनाया। वो बबूचक समझ रहा था कि हम लोग भूत पकड़ने वाला गन लेके आए, बट ऐसा कोई गन होता ही नहीं है रियल लाइफ में। चल छोड़ यार Shinchan, उसे जल्दी जल्दी पता चल जाए हमारे पास कोई भी आलतू फालतू या फिर भूत पकड़ने वाला गन है ही नहीं, तो भाई वो हमें फिर से पकड़ करके हमें भी मार देगा। इसीलिए भाई जल्दी जल्दी यहाँ से निकल जाते हैं। बट गाइस यार देख रहे हो भाई पेनीवाइज का घर खतरनाक है, और यहाँ पे सिर्फ पेनीवाइज नहीं, यहाँ पे और भी खतरनाक खतरनाक भूत रहते हैं। इसीलिए भाई यहाँ पे आना जाना तो रहेगा ही रहेगा, उससे अच्छा भाई जल्दी जल्दी घर को निकलते Shinchan.
अरे हाँ हाँ जल्दी जल्दी यहाँ से निकलते हैं, यहाँ पे रहना सुरक्षित नहीं। अरे हाँ यार सही बोला। चलो गाइस यार यहाँ से हम लोग जल्दी जल्दी फ्लाइट लेते हैं और घर की तरफ निकलते हैं। चलो गाइस यार फाइनली हम लोग आ चुके हैं लॉस सैंटोस और जिनसिन और Shinchan जल्दी से चलते हैं भाई वो पतंग दुकान में और जल्दी जा करके पतंग देते हैं सारा। अरे हाँ बेचारा सुबह से रो रहा है। अरे यार Shinchan जल्दी चलो, इसके पास जल्दी जाते हैं और भाई सारा पतंग दे देते हैं। अरे भाई यार रो मत, हम लोग तुम्हारे लिए पतंग ले आए हैं।
लिखा भैया जी आप सच कह रहे हैं क्या?
अरे हाँ यार रुको मैं तुम्हें सारा पतंग देता हूँ।
अरे तुक लिया भैया जी, आपका दान तो मैं जिंदगी भर नहीं बोलूंगा।
अरे हाँ यार बट एक काम और करना है। क्यों Shinchan, नोबिता बहुत ही तुम्हें चिढ़ा रहा था। अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया वही काम करते जो मैं सोच रहा हूँ, जो अभी सोच रहे हैं ना। अरे हाँ हाँ मैं भी वही सोच रहा हूँ। चलो गाइस यार वही काम करते हैं।
अरे मुझे माफ कर दो, मैं आज के बाद तुम लोग दोनों को कभी नहीं चिढ़ाऊंगा, माफ कर दो। इतने बड़े से पतंग में मुझे क्यों टांग दिया, प्लीज डोरेमोन बचाओ।
अरे वाह नोबिता, कितने बड़े पतंग में तुम लटके हुए हो, मजा आ रहा है। अरे हाँ यार भाई नोबिता कितना अच्छा लग रहा है। सो गाइस नीचे कमेंट करके बताना कि आज ये वीडियो कैसा लगा। और नोबिता चिंता मत करना, हम लोग आ रहे हैं तुम्हें उतारने के लिए। एंड गाइस इसी तरीके से खतरनाक खतरनाक वीडियो देखना है तो यार चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना। एंड गाइस हमें instagram, Discord और भाई यहाँ पे फेसबुक में फॉलो जरूर कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अरे हाँ दोस्तों तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye दोस्तों।